तो बनाने वाले क्या करते हैं कई बार, अगर पाँच फीट हाइट का कस्टमर आ गया उसको भी एक इंच बढ़ाकर बना देते हैं, छः इंच हाइट का आ गया तो भी एक इंच बढ़ाकर बना देते हैं। तो आपको ये एक गलती है जिसको अभी नहीं करना है। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Parag Tailors चैनल पर। दोस्तों कि जैसे कि आपने थंबनेल पर देखा है कि क्यों हमारा ब्लाउज बार-बार बिगड़ जाता है, तो उसका मैं आज कारण आप लोगों को बताने वाला हूं कि ब्लाउज हमारा क्यों बिगड़ जाता है। दो तीन चीज़ें हैं जो Measurement लेना वो आपको सिखाने वाला हूं, इसके अंदर आपको जानकारी दूंगा। और इन दो तीन चीज़ों पे अगर आपने गौर कर लिया तो आपका ब्लाउज कभी भी बिगड़ेगा नहीं, बिल्कुल बरोबर और परफेक्ट बन जाएगा। ठीक है, तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं और समझते हैं blouse ka measurement कैसे लिया जाता है और हमारा ब्लाउज कहां पर गलत Measurement की वजह से बिगड़ जाता है। तो मैं आपको यहां पर सिखाने वाला हूं, जैसे कि डीप नेक गले का शोल्डर कहां से लेना है आपको और कॉलर नेक गले के लिए आपको शोल्डर का Measurement कहां से लेना है और क्यों लेना है, दोनों तरफ के Measurement फ्रंट के और बैक के। पूरा वीडियो देखिएगा, आपको बहुत सारी जानकारी देने वाला हूं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, हम सबसे पहले आपको बता देना चाहते हैं, जो हम जिस हिसाब से कटिंग करते हैं हम वही सिखा सकते हैं और जिस तरीके की कटिंग आपको सिखाएंगे वो आपको सीखना है। और हमेशा याद रखिएगा कि आपको प्रैक्टिस करते रहना है, तभी आप काम को सीख पाएंगे। और काम को सीखना जरूरी नहीं है, काम को अच्छा सीखना जरूरी है। ठीक है, कई लोग काम को सीख जाते हैं और कैसे भी बना बना कर दे देते हैं ब्लाउज, वो जरूरी नहीं है। आपको काम को सीखना है, अच्छे से सीखना है और परफेक्ट सीखना है, और फिर हम अपनी मनचाही कस्टमर से सिलाई ले सकते हैं। हम सबसे पहले आपको बता दें कि हम सामने के हिसाब से कटिंग ब्लाउज की नहीं करते हैं। सामने का जो भी हिसाब रहता है हम चेस्ट के हिसाब से निकालकर कटिंग कर देते हैं और वो बिल्कुल परफेक्ट होती है। ठीक है, तो चलिए इसको देखिए आप सबसे पहले यहाँ पर, जैसे ये हमारी सिलाई है ना सेंटर की, शोल्डर की सिलाई मान लेते हैं, कस्टमर की भी ऐसी ही रहेगी। तो हमको ब्लाउज की लंबाई मेजर करना है, हम यहाँ पर एक मार्क लगा लेंगे ऐसे, यहाँ तक रखेंगे हम ब्लाउज की लंबाई। तो देखिए जब हम कॉलर वाला ब्लाउज बनाएंगे ना तो हमको यहाँ रखना है, जहाँ पर गला खत्म होता है वहाँ पर, और ऐसे लगाना है। तो ये कितनी इंच आ रही है, ये मेरी आ रही है सवा पंद्रह इंच और एक पॉइंट, मतलब हम इसको मान लेते हैं साढ़े पंद्रह इंच। ठीक है, अब जब हम डीप गले के लिए blouse ka measurement लेते हैं ना, तो यहाँ पर ऐसे चार बोर्ड दूर यानी दो इंच के लगभग दूर रखना है आपको यहाँ से, और यहाँ पर से ले लेना है इसकी लंबाई। तो ये हमारी लंबाई आएगी साढ़े चौदह इंच, यानी डीप नेक जो ब्लाउज रहेगा इसी Measurement पे साढ़े चौदह इंच की लंबाई रहती है, और जो कॉलर वाला ब्लाउज रहता है इसी पर से इसकी साढ़े पंद्रह लंबाई आती है, मतलब एक इंच का फर्क आ जाता है। और जब कटिंग करना आपको सिखाया जाएगा तो डीप नेक के पूरे मार्क लगाए जाएंगे और उसके बाद में बैक को कैसे बढ़ाते हैं कॉलर वाले ब्लाउज की कटिंग के वक्त आपको ये जानकारी सब आने वाले video में ज़रूर मिलने वाली है। अब आपको यहाँ Measurement करना है शोल्डर। शोल्डर के लिए यहाँ रखेंगे ऐसे टेप और यहाँ पर, तो ये देखिए शोल्डर हमारा आ गया है 16 इंच, ठीक है। अब यहाँ से अपने को गले का Measurement करना है। जैसे मान लेते हैं हमने यहाँ तक गला कस्टमर का रखना है, तो यहाँ पर रखेंगे टेप को, ऐसे सीधा रखेंगे तो ये कितने इंच आ रहा है गला, लगभग 10 इंच, ठीक है। लेकिन यहीं से अगर आपका तरीका अलग है ब्लाउज के गले के Measurement का, तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं, आप इस टेप को ऐसे तिरछा रखेंगे यहाँ पर तो ये 11 इंच आ जाएगा। यानी समझ गए आप, अगर सीधा Measurement ले लेते हैं और क्रॉस अगर Measurement वाला आपने गणित सीखा है तो वो 11 आएगा, सीधा Measurement लेंगे तो 10 आएगा, ठीक है। ये दोनों तीनों चीजें आपको ध्यान रखना है। इसी पर बिगड़ता है हमारा ब्लाउज। क्या होता है, कस्टमर का ऐसे ले लेते हैं हम Measurement, वो 11 इंच का गला हो जाता है, फिर हम सीधा रख के काट लेंगे तो 10 इंच का हो जाएगा गला, ठीक है ना। लेकिन ये जो 10 इंच का गला कस्टमर ने ऐसे Measurement नाप के देख लिया तो 10, और ऐसे अपन ने नाप के दिखा दिया तो 11, ठीक है। तो आपको सोचना है कि आपको कैसे Measurement लेना है, दोनों में तरीका एक ही चलेगा, बस टेप को तिरछा रखना है, ठीक। तो यह बात आपको क्लियर समझ में आ गई होगी। अब मैं आपको समझाता हूं सामने, यहां पर, यहां पर भी वही मेथड काम करता है। सबसे पहले हम गले को ही Measurement कर लेते हैं। यहां से रखेंगे तो यहां पर जाएगा, देखिए यहां से रखेंगे और यहां पर जाएगा तो ये 8 इंच का गला होगा। इसको ऐसे सीधे रख लेंगे तो ये 7 इंच का गला होगा, ठीक है। ये बात आपको इसलिए बताना जरूरी है, कई लोग क्या करते हैं ऐसे Measurement कर लेते हैं और जब हम कटिंग बताते हैं तो यहाँ से लगकर 8 इंच बना लेते हैं, तो गला फिर बड़ा हो जाता है। तो प्रॉब्लम हमको सॉल्व करना है, हमारे किसी भी ब्लाउज में कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए, इसी पर हम वीडियो बनाएंगे। अब अभी देखिए इसका आर्म होल Measurement करेंगे तो ये डमी है, इसका आर्म होल साढ़े सोलह इंच है। यहाँ पर ऐसे टेप रखकर इसको हम आर्म होल को मेजर कर सकते हैं। और मैं कस्टमर की Body measurement पे भी आपको बताऊंगा कि कैसे Measurement लिया जाता है, वो आने वाले video में आपको देखने को मिलेगा। अभी सबसे मेन चीज़ क्या है, गलती कहाँ होती है हमारे से। जैसे हमने आपको बताया चेस्ट से वन फोर पर एक इंच बढ़ाकर बस्ट पॉइंट निकाल लेना है। तो बनाने वाले क्या करते हैं, कई बार अगर पाँच फीट हाइट का कस्टमर आ गया उसको भी एक इंच बढ़ाकर बना देते हैं, छः इंच हाइट का आ गया तो भी एक इंच बढ़ाकर बना देते हैं। तो आपको ये एक गलती है जिसको अभी नहीं करना है। जैसे ही हमको लगता है सवा पाँच, साढ़े पाँच, पौने छः फीट का अपना हाइट का कस्टमर है तो उस पर जो हम गणित बताते हैं उसको अप्लाई करना है। अगर जैसे पाँच फीट छः फीट, साढ़े छः फीट हाइट का अगर कस्टमर आ गया है तो आपको याद से उसका बस्ट पॉइंट मेजर करना है। ठीक है? सभी को मेजर करने का मैं नहीं बताता हूँ, क्योंकि जो हमारा चेस्ट का वन फोर है ना, उससे सब सॉल्व हो जाता है। लेकिन अगर हमको लगा कि अचानक ये कस्टमर तो बहुत हाइट कम है तो फिर उसका बस्ट पॉइंट नापना ज़रूरी है, क्योंकि अगर ऐसे Measurement से हमने बना दिया, जैसे चेस्ट यहाँ है तो उसका जो हम जो कटिंग करेंगे वो नीचे चल जाएगा और फिर पूरा ब्लाउज बिगड़ जाएगा। बस यही एक कारण है कि ब्लाउज आपका बिगड़ जाता। आप गौर करना, जैसे हाइट कम वाला आएगा उसका बस्ट पॉइंट नापना, भले ही चेस्ट उसका 38 रहेगा, ठीक है, लेकिन उसका बस्ट पॉइंट 9 इंच पे भी आ सकता है। जैसे हाइट छः साढ़े छः फीट ऊंची हो गई ना कस्टमर की, तो भले ही उसका चेस्ट 38 रहेगा, लेकिन उसका बस्ट पॉइंट ग्यारह सवा ग्यारह पे भी आ सकता है, ठीक है। तो फिर वो चेस्ट पे ऊपर चढ़ जाती है क्रॉस पट्टी और फिर ब्लाउज हमारा बिगड़ जाता है। तो ये चीज़ों का थोड़ा थोड़ा ध्यान देना पड़ेगा। और हमने जो पेपर पैटर्न हमारे बनाए हैं ना, वो सब चेस्ट के वन फोर से बनाए, मतलब सवा पाँच, साढ़े पाँच, पौने छः फीट जो हाइट रहते हैं ना, उन लोगों के हिसाब से बनाया है। और अगर कोई आपके पास छोटी हाइट का आ जाता है तो आपको उसके हिसाब से उसका बस्ट पॉइंट नाप के थोड़ा ऊपर से कम करके बनाना पड़ेगा, ठीक है। तो देखिए अब मैं आपको बताता हूँ, यहाँ पर यहाँ पर हमको जैसे गला Measurement कर लिया, शोल्डर Measurement कर लिया, आर्म होल Measurement कर लिया। अब यहाँ पर क्या है, हमको जो भी कटिंग हम करते हैं ना ब्लाउज की, अपने को टेंशन ही नहीं लेना है कि इसका डॉट कितने इंच का देंगे, 36 इंच में डॉट कितने इंच चौड़ा आएगा, इसकी कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। मैं आपको बता दूंगा कटिंग के वक्त कि 36 इंच में डॉट कितना आना है, 38 इंच में डॉट कितना आना है, 40 इंच में डॉट कितना आना है, सभी में डॉट ऑटोमेटिक निकलेगा। आपको ये सोचना ही नहीं पड़ेगा कि कितनी साइज में हमको कितना चौड़ा डॉट रखना है। हाँ, डॉट की लंबाई बता दूंगा मैं कि कितनी रखना है, कैसे निकालना है, सभी चीज़ बताऊंगा। तो वीडियो आपको कंटिन्यू देखना है अब और पूरे ध्यान से देखना है। एक वीडियो को एक बार में समझ में नहीं आएगा तो तीन चार बार देख लेना, हो सकता है आपके बहुत सारी काम की चीज़ें समझ में आ जाएगी। अभी ये जो है ना फ्रंट हमारा हमेशा बड़ा रहता है, किसी में दो इंच बड़ा रहेगा, किसी में तीन इंच बड़ा रहेगा। जैसे 38 साइज में मैंने बताया है कि सिर्फ दो इंच प्लस करना है, दो इंच माइनस करना है। 40 इंच में तीन इंच प्लस करना है, तीन इंच माइनस करना है। आर्म होल तो कैसे निकलता है, हर साइज का आर्म होल हम निकालना आप लोगों को बता देते हैं। और अब देखते हैं इसका हम चेस्ट, यहां रखेंगे हम टेप को, यहाँ रखेंगे हम टेप को ऐसे सीधा, और देखिए मैंने यहाँ पर एक उंगली रखी है तो ये उनचालीस इंच आ रहा है। उंगली को छोड़ देंगे तो ये साढ़े अड़तीस आएगा। तो ये इसको मैंने उनचालीस इंच पर Measurement किया है। मैं इसका चेस्ट उनचालीस इंच ही रखूँगा। देखिए कमर साढ़े बत्तीस आ रही है। इसका हम अपर चेस्ट Measurement करेंगे यहाँ पर, तो अपर चेस्ट इसका आएगा साढ़े अड़तीस इंच। जैसे उंगली रखेंगे ना तो साढ़े अड़तीस, नहीं रखेंगे तो अड़तीस। तो हम इसका साढ़े अड़तीस अपर चेस्ट रखेंगे। और इस डमी पर आपको जो मैं कटिंग बताऊंगा उसका ब्लाउज हम यहाँ पर पहना कर बताएंगे आपको। और डीप गले में हम फ्रंट वाला जो शोल्डर रहता है ना उसको Measurement करेंगे। तो देखिए डीप नेक रहेगा तो हम इस शोल्डर का जो Measurement आएगा, जैसे ये पंद्रह आया, इसी को अप्लाई करके आपको डीप नेक पे कटिंग बताएंगे। और अगर कॉलर नेक आएगा तो जो बैक का अपना शोल्डर आया ना सोलह इंच का, उसको अप्लाई करके आपको कटिंग बताएंगे। ठीक है, तो आप लोगों के बातें समझ में आ गई होंगी कि यहाँ से आपको शोल्डर का Measurement लेना है, बैक से शोल्डर का Measurement लेना है। ये ये जहाँ का जो आता है ना, ये हम जो कम करते हैं ना एक इंच तिरछा, उसमें सब एडजस्ट हो जाता है, 99% एडजस्ट हो जाता है, एक दो चीज़ का एडजस्ट नहीं होता है। तो उसके लिए आप चाहो तो इसको Measurement ले सकते हैं। और दोस्तों मैं बता देना चाहता हूँ, अगर आपको बहुत सारे गणित बताए जाएंगे, यहाँ Measurement यहाँ Measurement, तो जैसे कोट बनता है ना, तो कोट के कैसे मास्टर दो तीन रहते हैं बस, उस टाइप से काम हो जाएगा। हमारा क्या करना है, <clears throat> हमारा क्या कहना है कि हम कम आपको गणित बताएं, तरीके बताएं कि भाई इस तरीके से हम इसको कटिंग कर सकते हैं, यहाँ पर अगर कोई प्रॉब्लम आ गई तो उसको दूर कैसे कर सकते हैं। इन चीज़ों पे हम आगे आने वाले वीडियो बनाने वाले हैं। और आप लोगों का काम है सिर्फ वीडियो को देखना और पूरा वीडियो वॉच करा कीजिएगा। आपको हर वीडियो में अच्छी अच्छी जानकारी ब्लाउज कटिंग की मिलने वाली है। आपको ऐसा लगेगा कि हम सिलाई क्लास के हिसाब से काम सीख रहे हैं कंटिन्यू। और ज़रूरी नहीं कि मैं हर साइज अड़तीस साइज पे ब्लाउज कटिंग बताऊंगा। ये जो अड़तीस साइज के मैं दो वीडियो की कटिंग बताऊंगा, कटिंग के और स्टिचिंग के, एक कॉलर वाला और एक डीप नेक वाला। ठीक है, उसके बाद अगली साइज जो आप लोग कमेंट करेंगे उस पर वीडियो बनाऊंगा। तो आप समझ गए, यहाँ पर हमने Measurement लिया गले का, चेस्ट का, कमर का, ये सभी चीज़ आपको लिख लेना है और इसी पर कटिंग सिखाऊंगा। और देखिए हमारा फ्रंट हमेशा बड़ा रहता है, तो फ्रंट और बैक के ऊपर जब रखते हैं ना हम, तो जब हम कटिंग करते हैं जब ये सब अलग-अलग दिखता है, लेकिन जब हम चारों तरफ से इसको जोड़ देते हैं ना आधा इंच सिलाई के साथ, तब बिल्कुल बरोबर ब्लाउज आपका ऐसे झटकेंगे अपन मशीन पर और फिक्स बैठ जाएगा। पूरी सिलाई भी सिखाने वाला हूँ, पाइपिंग कैसे बनाते हैं ये भी सिखाने वाला हूँ, हुक हाई की पट्टी पर वीडियो बनाने वाला हूँ। मतलब आप लोगों को पूरा नए सिरे से काम सिखाने वाला हूँ। और इसको मैं सिलाई क्लास का नाम इसलिए नहीं दूंगा क्योंकि हमने दो बार सिलाई क्लास चालू करी और दोनों बार हमारी तबीयत ख़राब हो गई। ठीक है, तो मैं इसको सिलाई क्लास का नाम नहीं दूंगा, लेकिन कंटिन्यू आपको काम सिखाने की हंड्रेड परसेंट कोशिश करूंगा। जैसे ये गला बताते हैं ना हम, जैसे शोल्डर का छठवां हिस्सा लेना है, तो यहाँ पर जैसे अपना यहाँ पर जैसे अपना शोल्डर 16 इंच है तो एक उंगल यहाँ रखेंगे तो गला भी अपना 16 इंच आएगा। 90 परसेंट लोगों में यही फार्मूला यूज होता है। अगर जितना शोल्डर है उतना ही गला आएगा। अगर ये मेरा शोल्डर 18 इंच है तो मेरा गला भी 18 इंच का आएगा। चलिए अपन देख लेते हैं एक बार, ऐसे कर कर यहाँ रखा मैंने, ये टेप है मेरा और ये देखिए शोल्डर यहाँ पर ये शोल्डर है और इधर देखिए यहाँ पर भी शोल्डर है। तो ये देखिए 18 इंच आया है। ये देखिए यहाँ पर मैंने गला नापना है तो यहाँ पर देखेंगे हम तो ये कितने इंच आएगा, ये 18 इंच आएगा। ठीक है, इसी प्रकार से जिसका जितना शोल्डर आता है गले की गुलाई भी उतनी आती है। ये सब अनुभव के साथ साथ आप लोगों को भी आ जाएगा। जैसे हमने अनुभव के साथ साथ आगे काम सीखा है वैसे ही आप लोग भी सीख जाएंगे। थोड़े दिन हमारे वीडियो देखकर सीखिए, फिर अपने हिसाब से अपना दिमाग लगाकर काम को करिए। मैं गारंटी देता हूं आप परफेक्ट मास्टर खुद बन जाएंगे। ठीक है, तो दोस्तों वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक कर देना, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन का बटन अवश्य दबाना ऑल के ऑप्शन के साथ, ताकि आने वाले नए नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी। और देखिए जो ये हमारे पेपर पैटर्न है ना, जैसे हमने यहाँ लिखा है नॉर्मल प्रिंसेस कट और सोलह सौ रुपये इसकी पेमेंट रखी है। ये हमारे पेपर पैटर्न पूरे लेमिनेटेड है, यानी दोनों तरफ से आर्ट पेपर पर तैयार करने के बाद में लेमिनेशन किया हुआ है। तो ये पेपर पैटर्न जिस जिसको ज़रूरत होगी उसी को मंगाना है। तो हमारे पेपर पैटर्न भी है, व्हाट्सअप नंबर चल रहा है, कैसे पेपर पैटर्न से ब्लाउज कटिंग कर सकते हैं, यहाँ पर ये आप थंबनेल देख सकते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट video में, जिस पर आपको ये जो फुल चेस्ट है ना, इसके हिसाब से कटिंग सिखाने वाला हूँ। और कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको इस फुल चेस्ट के हिसाब से डॉट की चौड़ाई, डॉट की लंबाई, डॉट ऊपर से कितना रखना है, आपको अपर चेस्ट के लिए कम कितना करना है, क्या करना है, सभी चीज़ सिखाऊंगा। तो नेक्स्ट video मेरा ज़रूर देखिएगा। नेक्स्ट वीडियो कल आएगा दोपहर के 12 से 1 बजे के बीच में। ठीक है, तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए जय हिंद।